दोस्तों, भारत में बड़ी ही प्रेस्टीजियस मानी जाती है SEBI की सैलरी। एक SEBI के grade A entry level officer की जो कॉस्ट टू कंपनी है वो दोस्तों चौंतीस लाख रुपए है पर एनम, जो कि अगर आप देखें तो बहुत ही ज्यादा सैलरी में इंक्लूड होता है भारत में, और कोई भी सरकारी या सेमी सरकारी नौकरी में इस प्रकार की सैलरी नहीं मिलती। लेकिन दोस्तों जानते हैं क्या हो रहा है, SEBI ऑफिसर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं। पर दोस्तों अगर आप SEBI से पूछे कारण क्या है प्रोटेस्ट का, तो वो कह रहे हैं इसके पीछे बाहरी ताकत है। दोस्तों यहां पे आप ये सिर्फ एक न्यूज देख रहे हैं, लेकिन जरूरी है हमको बहुत सारे डॉट्स आज कनेक्ट करने हैं ताकि हम बिग पिक्चर देख सकें। दरअसल दोस्तों अगर आप कुछ दिन पहले जाएं तो भारतीय स्टॉक मार्केट पे कंटिन्यूअसली एक प्रयास किया जा रहा है कि इसकी विश्वसनीयता कम की जाए। अलग-अलग प्रकार से इस पे अटैक हो रहा है, भारत की बड़ी-बड़ी कंपनीज पर अटैक होता है, बाहर से प्रायोजित अटैक्स भी होते हैं। अब दोस्तों इसके बाद एक प्रयास किया जा रहा है कि जो इस पूरे के पूरे स्टॉक मार्केट का रेगुलेटर है SEBI, Securities and Exchange Board of India, उसको कहीं से भी एक उस पर काला धब्बा लगा दिया जाए। आप देख सकते हैं दोस्तों ये कहानी शुरू होती है जब Hindenburg SEBI chief को टारगेट करता है और कहता है कि जी कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। नतीजन क्या होता है, SEbi chief Madhabi Puri Buch ji point to point rebuttal देती हैं Hindenburg को, और भारत सरकार भी कहती है कि Hindenburg के आरोप में कोई दम नहीं है। दोस्तों कहानी यहां पे नहीं रुकती है। इसके बाद अगर आप देखें तो भारत में अपोजिशन SEbi chief पे वापस अटैक किया जाता है, कहते हैं कि इनको आईसीआईसीआई बैंक से सैलरी और रिटायरल बेनिफिट मिल रही है। उसके बाद आईसीआईसीआई बैंक का रिपोर्ट आता है, वो खुद कहते हैं सामने बढ़ के हमने ना तो कोई सैलरी दी ना इनसे ये कोई, अगर आप देखें तो रिटायरमेंट बेनिफिट इनको मिल रही है। अब दोस्तों यहां भी अगर आप देखें तो Madhabi Puri Buch जी को टारगेट किया जा रहा था, लेकिन अब जो टारगेट है SEBI के एम्प्लॉइज के द्वारा किया जा रहा है। SEBI ऑफिसर्स जिनकी स्टार्टिंग सैलरी चौंतीस लाख है, जैसा आप देख सकते हैं, Madhabi Puri Buch जी के खिलाफ वो डायरेक्टली खड़े हो चुके हैं, कह रहे हैं SEBI चेयरपर्सन रिजाइन। वैसे ही आप देखिए यहां पे इस प्रकार से no more conflict of interest, SEBI chair go back, और इस प्रकार से SEBI के ऑफिशियल्स बाहर खड़े हैं, एक प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब इसके पीछे क्या कारण है, आइए जरा आज के इस वीडियो में यही जानते हैं, क्योंकि SEBI ने तो कह दिया है इसके बाहर एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस का हाथ लगता है। तो क्या है ये पूरा मसला, आइए जरा देखते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े, आप लोगों के लिए जरूरी अनाउंसमेंट है। कल ऑफर खत्म हो जाएगा। चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको जो UPSC सीएससी का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है साल भर का, वो नहीं मिलेगा। दोस्तों इस कीमत पे आपको हम जीएस का कोर्स, सीसैट का कोर्स, प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज, मेंस की टेस्ट सीरीज विद इवैल्यूएशन आपको दे रहे हैं। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स आपको पढ़ा रहे हैं, तो जल्दी से जाएं, यहां पे दिया गया नंबर है, इस पर कॉल करें। इसके सिवा नीचे लिंक है, जल्दी से जाएं, सब्सक्राइब करें, use the code K C one zero for maximum discount.
दोस्तों SEBI क्या है? SEBI अगर आप देखें तो भारत के स्टॉक मार्केट का, सिक्योरिटीज मार्केट का प्रिंसिपल रेगुलेटर है। SEBI दोस्तों एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि SEBI एक्ट 1992 के द्वारा बनाया गया था। हर्षद मेहता स्कैम होता है, उस वक्त SEBI एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं थी। उसके बाद लगता है कि जरूरी है कि SEBI को दांत दिए जाएं, स्टैट्यूटरी बॉडी बनाई जाती है, इसकी शक्तियां बढ़ा दी जाती हैं और इसके साथ SEBI उभरता है भारत के कैपिटल मार्केट का वॉचडॉग। ये दोस्तों अगर आप देखें तो भारत में जो माइनॉरिटी इन्वेस्टर्स हैं आपके मेरे जैसे, उनके इंटरेस्ट की रक्षा करना, स्टॉक मार्केट को रेगुलेट करना कि इसमें कोई धांधली ना हो, इसके सिवा पूरे के पूरे स्टॉक मार्केट को प्रमोट करना कि ज्यादा से ज्यादा पैसा भारत के स्टॉक मार्केट में भी आए, ये सब काम SEBI करता है। लेकिन दोस्तों SEBI में जो कर्मचारी हैं, जो ऑफिसर्स हैं, जिनकी स्टार्टिंग सैलरी 34 लाख प्रति एनम है, दोस्तों ये grade A entry level officers की सैलरी है, उन्होंने कंप्लेन किया है अपने ही SEBI चेयरपर्सन के खिलाफ, कह रहे हैं कि जी वर्क कल्चर बड़ा टॉक्सिक हो गया है, इनको रिजाइन करना चाहिए। दोस्तों एक लेटर है जो कि फाइनेंस मिनिस्ट्री को लिखा गया था, जो कि लीक किया गया है, जिसमें अगर आप देखें तो ग्रीवेंस ऑफ SEBI ऑफिसर से कॉल फॉर रिस्पेक्ट ये नाम का एक लेटर है और अन्य भी कुछ लेटर्स हैं जो लीक हुए हैं, ये सब मीडिया में आया है। लेटर में दोस्तों अगर आप देखें तो टोटल 1000 ग्रेड ए ऑफिसर्स हैं, ग्रेड एंड अबव ऑफिसर्स, उनमें से आधे ने साइन भी किया है। दोस्तों ग्रीवेंसेस क्या हैं, अगर आप लेटर की बात करें तो इनकी जो ग्रीवेंसेस निकल के आ रहे हैं वो कुछ इस प्रकार हैं। सबसे पहले तो वो कह रहे हैं कि देखिए जी SEBI Employees को मिनट बाई मिनट मूवमेंट उनका मॉनिटर किया जा रहा है, इस वजह से वर्क एनवायरनमेंट बड़ा स्ट्रेसफुल एंड टॉक्सिक हो गया है। इसके सिवा जो SEBI Employees हैं इनके फंक्शनिंग को मॉनिटर किया जा रहा है के आर ए पॉइंट अचीवमेंट के द्वारा, की रिजल्ट एरिया, की रिस्पॉन्सिबिलिटी एरिया टारगेट बना के दिया जा रहा है हर एम्प्लॉय को कि आपको इतना अचीव करना है इस प्रकार के अगले प्रमोशन के लिए। इसके सिवा अगर आप देखें तो वो कह रहे हैं कि जो के आर ए पॉइंट है ये बढ़ाए गए हैं 20 से 50% तक कुछ कुछ डिपार्टमेंट्स में, और इस बात से वो बड़े नाराज हैं। इसके सिवा ऑफिसर्स कह रहे हैं एम्प्लॉइज को आपस में ही कुछ डिपार्टमेंट्स के विरुद्ध भिड़ाया जा रहा है, जैसे human resource department, information technology department. इसके सिवा वो कहते हैं कि बड़ा अनप्रोफेशनल लैंग्वेज है, चिल्लाया जाता है, डांटा जाता है, पब्लिक ह्यूमिलिएशन किया जाता है मीटिंग्स में। इसके सिवा सबसे बड़ा ग्रीवेंस है कि ऑफिस में इस प्रकार से स्विंग बैरियर लगा दिया गया है, जिसके द्वारा इंट्रा डे अटेंडेंस भी मॉनिटर किया जा रहा है कि ऐसा नहीं है सुबह अटेंडेंस लगा के चले गए कहीं भी घूमने, वो सब नहीं चलेगा। कितने देर आप ऑफिस में हैं वो मॉनिटर हो रहा है इन स्विंग बैरियर से, क्योंकि जब भी आप ऑफिस में एंट्री करेंगे, एग्जिट करेंगे, आपको कार्ड स्वाइप करना पड़ेगा, तो कंटिन्यूअस है बायोमेट्रिक स्वाइप करना पड़ेगा। तो इस वजह से उनकी मॉनिटरिंग हो रही है कि वो कितने देर ऑफिस में बैठ रहे हैं, और वो कह रहे हैं ये सब रिमूव किया जाए एक महीने में।
अब दोस्तों इसमें कितने ग्रीवेंसेस आपको सच में वैलिड लग रहे हैं ये आप मुझे कमेंट में अवश्य बताइएगा। जो भी है दोस्तों हजार में आधे से ज्यादा एम्प्लॉइज ने इसको साइन किया है। जो ग्रीवेंसेस हैं मैंने आपको एज इट इज रख दिया है आपके सामने। अब दोस्तों SEBI का क्या कहना है? SEBI का कहना है कि देखिए जी ये ना बस सिंपल एक स्ट्रेटेजी है, क्योंकि अपने 34 लाख की स्टार्टिंग सैलरी से संतुष्ट नहीं है, इसको 40 लाख रुपए पर एनम लेकर के जाना चाह रहे हैं, इसी के लिए ये सब हो रहा है। उनका कहना था, SEBI का कहना है कि पहले भी इन लोगों ने प्रयास किया अपने इस प्रकार से एचआरए को बढ़वाने के लिए, ताकि उनको 55% इंक्रीज चाहिए एचआरए में, ये हमने पहले नहीं किया, तो अब ये SEBI के चीफ को टारगेट कर रहे हैं और इस प्रकार से ये सारे चीजों को अंजाम दे रहे हैं। पर्पस बड़ा सिंपल है, इनका बार्गेनिंग पावर इनको बढ़वाना है। दोस्तों यहाँ पे SEBI का कहना है कि हम ऑलरेडी बहुत ज्यादा कंपनसेट कर रहे हैं, एक entry level grade A officer को 34 लाख पर एनम दे रहे हैं। अगर हम एचआरए मान जाएं और इनकी दूसरी डिमांड की ऑटोमेटिक प्रमोशन हो विदाउट इंटरव्यूज, विदाउट केआरए, किस प्रकार से आपने क्या अचीवमेंट किए बिना वो शो किए, बस टाइम बाउंड प्रमोशन दे देंगे, तो ये SEBI के वर्क कल्चर पे भी इसका स्ट्रेस होगा और दूसरे तरफ 6 लाख पर एनम से सैलरी बढ़ जाएगी, यानी 34 लाख बढ़ के 40 लाख पर एनम हो जाएगा। SEBI का कहना है कि देखिए ऐसे कंसर्न्स हैं कि कुछ जूनियर ऑफिसर्स हैं, इनको इन्फ्लुएंस किया गया है external elements के द्वारा, जिसके द्वारा ये नए रिक्रूट, इनको ऐसा लग रहा है कि उनकी सैलरी बड़ी कम है, उनसे बहुत ज्यादा काम करवाया जा रहा है, वर्क एक्सपेक्टेशन एंड कॉम्पनसेशन को लेके उनको गुमराह किया जा रहा है। रेगुलेटर ने कहा जिस प्रकार से एनोनिमस ईमेल दागा गया और जिस प्रकार से वो मीडिया में लीक किया गया, इससे सिचुएशन बिगड़ी है। आपसे उम्मीद की जाती है कि आपके कोई ग्रीवेंसेस हैं तो विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन आप उसे रिजॉल्व करें, ना कि इस प्रकार से मीडिया में हो हल्ला करें। SEBI employees का भी कहना है कि हाँ हमें खेद है कि इस प्रकार से लेटर लीक हो गया और आगे से हाँ हम अपने ग्रीवेंसेस इंटरनली ही रिजॉल्व करेंगे। पर दोस्तों यहाँ पे देखने वाली बात क्या है, एकाएक करके SEBI chief पर ऐसा अटैक क्यों हो रहा है? Hindenburg से लेके आईसीआईसीआई से लेके दुनिया भर की चीजें, आईसीआईसीआई वाला ड्रामा आया, Hindenburg का ड्रामा आया, और अब अगर आप देखें तो ये पूर्ण रूप से पॉलिटिकल टेक इसका हो चुका है। अगर आप देखें तो चार्जेस लग, ऐसे न्यूज आ रहा है कि पार्लियामेंट में पब्लिक अकाउंट कमेटी में SEBI chief के खिलाफ जो चार्जेस हैं उन पे अब चर्चा होगी। तो खैर ठीक है, पब्लिक अकाउंट कमेटी में जाएगा तो दूध का दूध पानी का पानी होगा, लेकिन ये सोचने वाली बात है क्या हो रहा है SEBI में? क्या उसको बाहर से किसी प्रकार से एक ecosystem के द्वारा अटैक किया जा रहा है या फिर सच में कुछ गड़बड़ है वहां पे? दोस्तों उम्मीद करता हूं ये समय हमें सही सही बताएगा। बाकी आप क्या समझते हैं कमेंट में हमें अवश्य बताएं। जो मुद्दा था आपको मैंने रख के आपके सामने रख दिया। वीडियो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, शेयर अवश्य कीजिएगा। इसके सिवा दोस्तों आपके लिए हम current affairs का कोर्स लाए हैं, नौ सौ निन्यानवे रुपए में हफ्ते भर का current affairs कवर हो रहा है। जनवरी इकतीस तक ये कोर्स चलेगा, बस नौ सौ निन्यानवे रुपए। हफ्ते में दो दिन क्लास होती है, प्रीलिम्स और मेंस दोनों के हिसाब से current affairs हम कवर करते हैं। नीचे लिंक मिल जाएगा, क्वालिटी कोर्स है, आपने अगर इसमें एनरोल कर लिया तो यकीन मानिए प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए आप एक साथ तैयार हो रहे हैं। इसके सिवा हमारा UPSC सीएसई का सब्सक्रिप्शन है, केवल चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको Unacademy के UPSC सीएसई का कोर्स मिल रहा है। Complete GS, complete CSAT, prelims test series, mains test series, सब कुछ आपको मिल रहा है। सारे बैचेस का एक्सेस मिलेगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, इन कोर्स से पिछले साल सत्तर से अधिक सिलेक्शन आया था, तो आप भी उनमें से एक हो सकते हैं। आप देख सकते हैं बहुत सारे बैचेस हैं हमारे जो चल रहे हैं, इनका हिस्सा आप अभी बन जाए क्योंकि सितंबर सेवन से ये बैच स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी अगर आप देखें तो कल ऑफर खत्म हो जाएगा, इसलिए नीचे लिंक है, क्लिक करें, एनरोल अवश्य कर ले। बहुत सारे अन्य बैचेस भी हैं जो कि हिंदी में है, इंग्लिश में है, इंग्लिश में है, इनका हिस्सा बने। ऑप्शनल बैचेस भी आपके लिए हम लाए हैं, तो जल्दी से जुड़ जाएं। Use the code K C one zero.